जहाज उड़ने के लिए तयार था, उसे किसी कॉन्फरेंस में पहुँचना था, खास उसी के लिए आयोजित की जा रही थी वो कॉन्फरेंस, वो अपनी सीट पर बैठा और जहाज उड़ गया, अभी कुछ दूर ही चला था कि कैप्टन ने एलान किया, तूफानी बारिश और बिजली की वज़े से जहाज का रेडियो सिस्टम ठीक से काम करना ही रहा है, इसलिए हम करीबी एरपोर्ट पर उतरने के लिए मजबूर है, जहाज उतरा और वो बाहर निकल कर कैप्टन से शिकायत करने लगा, उसका एक एक मिनट कीमती है, होने वाली कॉन्फरेंस में उसका पहुचना बहुत जरूरी है, पास खड़े दूसरे मुसाफिर ने उसे पहचान लिया, और बोला डॉक्टर जिशान साहाब आप यहां पहुचना चाहते हैं, टैक्सी द्वारा यहां से तीन घंटे में पहुच सकते हैं, उसने शुक्रिया अदा किया और टैक्सी ल और दर्वाजा खट-कटाया, अंदर से आवाज आई, जो कोई भी है अंदर आ जाएं, दर्वाजा खुला है, अंदर एक बुढ़िया नमाज पढ़ रही थी, उसने कहा माजी अगर इजाज़ाद हो तो आपका फोन इस्तमाल कर लो, बुढ़िया मुस्कुराई और बोली बुढ़िया नमाज और दुआ में मश्गूल थी, एक बच्चा कंबल में लपेटा पढ़ा था, जिसे बुढ़िया थोड़ी देर में हिला देती थी, बुढ़िया जब फारिग हुई तो उसने कहा माजी आपके एकलाक और एहसान ने मुझ पर जादू कर दिया, आप मेर लिए भी दूआ की है, खुदा का शुक्र है, उसने मेरी हर दूआ सुनी है, बस एक दूआ की कबूलियत में शायद उसे जादा समय लग रहा है, जब वो चाहेगा उसे भी कबूल कर लेगा, तब डॉक्टर ने पूछा कौन सी दूआ, बुढ़िया ने बताया, ये जो ब कर सकते हैं, लेकिन मैं बुढ़िया कहां उस तक पहुँच सकती हूँ, जाओं भी तो पता नहीं वो देखने पर राजी हो या नहीं, अल्ला से दूआ है कि मेरी मुश्किल आसान कर दे, डॉक्टर की आँखों से आसूओं का सैलाब बहने लगा, वो भर्राई हुई आवा के लिए इस तरह आसानी मुहिया करा सकता है, वो बुसबुल असबाब है, अल्ला के बंदों उसे लौ लगा कर तो देखो, जहां जाकर इनसान बेबस हो जाता है, वहां से उसकी खुदाई शुरू होती है